कि भक्तन ने हमको अरे नाना भांति नचायो रे भक्तन ने हमको। भगवान कहते हैं कि कोई अगर हमें बांधने वाला है तो एक भगवान हमारा भक्त। भक्तन ने हमको अरे नाना भांति नचायो रे भक्तन ने हमको। अरे इसी तरह से सुनो लक्ष्मी, इसी तरह से सुनो लक्ष्मी, हमने वैकुंठ बिसरायो रे भक्तन ने हम। अरे नाना भांति नचायो रे भक्तन ने हमको। केवल अगर भगवान को बांधने वाला है तो भक्त। अब पता नहीं रस्सी छोटी पड़ जाती है या क्या होता है, वह रस्सी घटती जाती है या अंग मोटाते जाते हैं, यशोदा झुंझलाती जाती है, मोहन मुस्काते जाते हैं। पता नहीं वो रस्सी घट रही है या श्याम मोटे हो रहे हैं। यशोदा बहुत परेशान है। और जब कन्हैया ने अपनी मैया यशोदा को ज्यादा ही परेशान देखा, और जब ज्यादा परेशान देखा तो भगवान कहने लगे, मैया अब ऐसा करो, ये सब रस्सी दूर हटाओ और हमें सबसे छोटी रस्सी हो उसमें बांध दो। भोली भाली यशोदा भगवान की माया को नहीं समझ पाई। छोटी सी रस्सी में भगवान जब बंध गए तो यशोदा भगवान को उखल से जाकर के और उन्हें बांध दिया। उखल से बांध करके यशोदा काम में चली गई। इधर श्याम ने क्या किया, नजर बचाए के श्याम ने वो उखल लो लुढ़काए, इमला अर्जुन दोय वृक्ष थे वके बीच फांस रही जाए। इमला अर्जुन नाम के जो दो वृक्ष थे आंगन में उधर खड़े हुए थे। कन्हैया ने उस उखल को ले जा करके के और वहीं फंसा दिया।
इधर जोर लगायो श्याम ने दो वृक्ष गिरे अर्राय, बामे से पुरुष प्रकट भये सुनो बंधु चितलाय। भगवान कन्हैया ने जब जोर लगाया है और जब जोर लगाया तो वृक्ष गिर गए और उन वृक्षों में से दो पुरुष प्रकट होते हैं। उसके बाद में भगवान की स्तुति करते हैं और सीधे स्वर्गधाम के लिए, वैकुंठ के लिए चले जाते हैं। सुखदेव जी बोले हैं, हे राजन परीक्षित जी, ये वृक्ष कौन थे? इमला अर्जुन नाम के जो वृक्ष थे ये कौन थे? आइए हम तुम्हें बताते हुए बढ़े। कवि कह रहा है इमला अर्जुन नाम के जो दो वृक्ष थे ये कुबेर के लड़का थे पूर्व जन्म में। बड़ी सुंदर बात कही है कि दोनों कुबेर के बेटा थे, धनवान मगर अभिमानी थे। आहा, कवि कह रहा है ये कौन थे? तो सुखदेव जी बता रहे दोनों कुबेर के बेटा थे, धनवान मगर अभिमानी थे। दोनों कैलाश निवासी थे, पर शंकर के वरदानी थे।
कवि कह रहा है ये दोनों कुबेर के लड़का थे, कैलाश पर्वत पर रहते थे। नलकूबर और मणिग्रीव इनके नाम थे, लेकिन शंकर जी के वरदानी भी थे। एक बार इनसे कुछ भूल बन गई। क्या? एक बार ऋषि नारद ने इनको भारी के श्राप दिया, अरे अपनी भूल के कारण ही इन्होंने भारी संताप सहा। एक बार इनसे बहुत बड़ी भूल बन गई। क्या भूल बन गई? तो सुखदेव जी समझाते हैं, सुनो राजन परीक्षित जी, भूल इनसे ये बन गई कि इन्होंने एक बार मदिरा का पान किया है और मदिरा यानी शराब पी है, और शराब पीने के बाद में ये अपनी स्त्रियों को लेकर के और ये तालाब में स्नान करने के लिए गए। और तालाब के किनारे जब पहुंचे हैं तो ये नलकूबर और मणिग्रीव दोनों अपनी स्त्रियों से बोले, ओए आज हम ऐसे स्नान नहीं करेंगे। बोले कैसे करेंगे? बोले हम ऐसे नहीं करेंगे, आज हम नग्न स्नान करेंगे। जवाब दिया, क्या पागल हो तुम, तुम्हें शर्म नहीं लगती जो नग्न स्नान करेंगे? लेकिन इन्होंने अपनी स्त्रियों की ओर कोई ध्यान नहीं दिया और कहने लगे, मैं पागल नहीं हूं, और जो हम कह रहे हैं वही वही तुम करो। बोले हैं दोनों, वस्त्र उतारो मेरी प्यारी, ओ हम नंगे हुई के नहावे, हम दुनिया के राजा रे मोए कौन के बुरो बतावे। जवाब दिया, जिद न करो, वस्त्र उतारो और नग्न स्नान करो। स्त्रियां मना कर रही हैं, लेकिन ये दोनों नहीं माने। हुआ ऐसा, महाराज बने कर रही दोनों नारी, अपने हाथ से दीने फिर उन्होंने वस्त्र उतार, दोनों खुद भी नंगे भये नारी के संग नहाते, दोनों खुद भी नंगे भये नारी के संग नहाते। स्त्रियां मना करती रही, लेकिन ये दोनों नहीं माने और अपने हाथों से वस्त्रों को उतार लिया और ये नग्न स्नान करने लगे। क्या देखा है कि उधर से जैसे नारद आ रहे हैं। स्त्रियों ने नारद को आता हुआ देखा, भागी निकल के अपने वस्त्रों को पहन लिया, लेकिन ये दोनों नग्न के नग्न ही खड़े रहे। नारद को क्रोध आ गया। नारद कहने लगे, मूर्खो, तुमसे अच्छी तो तुम्हारी स्त्रियां हैं, हमारे आने से पहले उन्होंने अपने वस्त्रों को धारण कर लिया, लेकिन तुम वृक्ष की भांति नग्न खड़े हो, तुम्हें कुछ भी बोध नहीं है। जाओ, हम तुम्हें श्राप देते हैं कि तुम दोनों वृक्ष बन जाओगे। ये श्राप नारद ने दे दिया। दोनों नारद के सामने झुक गए, कहने लगे, महात्मा जी माफ करना, हमसे भूल बन गई, अब हमारा उद्धार कैसे होगा? तो संतों का हृदय बताया है बड़ा कोमल होता है। नारद ने कहा है अभी नहीं, द्वापर में जब कृष्ण अवतार होगा तो उन्हीं के द्वारा तुम्हारा उद्धार होगा। जब वो उकल से बांधे जाएंगे, तुम दोनों के बीच में फंसाएंगे, तब तुम्हारा उद्धार होगा। वो ही नलकूबर और जो मणिग्रीव थे, ये यमला अर्जुन नाम के वृक्ष बने हैं, जिनका उद्धार कन्हैया ने किया। बोले वृंदावन बिहारी लाल की।